सो ही गाइस, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कुर्ते का taweez बनाना। दोस्तों बहुत ही आसान है कुर्ते का taweez बनाना। दोस्तों यदि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप एक ही बार में कुर्ते का taweez बनाना सीख सकते हैं। इसकी हमने cutting कर ली है। यदि आपको cutting और stitching का वीडियो चाहिए तो हम आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अब दोस्तों हम इसको खोलकर बिछा लेंगे। दोस्तों ये जो हमारा सेंटर का निशान है तो सेंटर के निशान से हम आधा इंच छोड़कर कट करेंगे जितना हमें taweez रखना है। दोस्तों जेंट्स कुर्ते में जो हमारा taweez है वो लेफ़्ट साइड की तरफ बनता है, यानी फैशन पट्टी लेफ़्ट साइड की तरफ अटैच होती है। और जैसे लेडीज़ कुर्ते में हमारी जो फैशन पट्टी है वो राइट साइड से अटैच होती है। इस तरीके से हमने फैशन पट्टी को चिपका लिया है। एक पैर का मार्जिन रखकर हमने इसको कट कर लिया है। एक पट्टी हम और ले लेंगे। इस पट्टी की चौड़ाई हम डेढ़ इंच रखेंगे। अब पल्ले को हम इस तरीके से बिछाएंगे। ये जो हमारा पल्ला है वो उल्टा है। लेफ़्ट साइड की तरफ हम फैशन पट्टी को अटैच करेंगे। दोस्तों एक पैर का मार्जिन लेकर हम यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। दोस्तों दूसरी ही बटन टेक वाली पट्टी को हम अटैच करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम पट्टी को लेंगे और यहाँ पर रखेंगे जहाँ पर हमने सिलाई लगाई हुई थी पहली पट्टी में, उसके ठीक सामने से हम सिलाई को लगाएंगे। अब दोस्तों जितनी हमने सिलाई लगाई है उतना मार्जिन हम कट कर देंगे, क्योंकि जब हम इसको पलटेंगे तो हमारा कच्चा जो मार्जिन है वो दिखेगा नहीं और taweez अच्छी तरीके से पलट जाएगा। इस तरीके से दोनों मार्जिनों को हम कट कर देंगे। इसके बाद हम क्रॉस में चटके लगाएंगे। सबसे पहले हम बटन टेक वाली पट्टी को बनाएंगे। तो इस तरीके से नाखून से अच्छी तरीके से तोड़ लेंगे इसको और इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम इसमें सिलाई से इसको पक्का कर लेंगे।
तो दोस्तों बटन टेक वाली हमारी जो पट्टी है वो बनकर तैयार हो गई है। तो इसका जो मार्जिन है उसको हम ऊपर निकालेंगे और जहाँ पर हमने चटका लगाया था क्रॉस में, तो इस मार्जिन को हम पकड़ेंगे, इसमें टाकी बांध देंगे। दोस्तों टाकी हम इसलिए बांधते हैं कि हमारा जो मार्जिन है नीचे कच्चा ना दिखे। अब दोस्तों फैशन पट्टी को हम पक्का करेंगे। तो इस तरीके से हम इसको रखेंगे और लपकी सिलाई से हम यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। दोस्तों जहाँ तक हमने चटका लगाया हुआ था वहाँ तक हम सिलाई को लाएंगे। लाने के बाद हम इसमें टाकी बांधेंगे दोनों पल्लों को मिलाकर। अब दोस्तों taweez के लिए हम कपड़ा कट करेंगे। तो इस तरीके से हम इसको ढाई इंच कट कर लेंगे। तो ये जो taweez है हमारा पौने दो इंच बनकर तैयार हो जाएगा। इसमें हम एक सिलाई और लगाएंगे, डबल सिलाई लगाएंगे आगे की तरफ। तो इस तरीके से हम इसको तिकोना फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम लपकी सिलाई से इसको पक्का कर लेंगे। दोस्तों एक सिलाई हमारी लगकर तैयार हो गई है। दूसरी सिलाई हम एक और लगा लेंगे। दोस्तों बटन टेक वाले हिस्से को हम निकाल लेंगे और फैशन पट्टी पर हम लपकी सिलाई लगा लेंगे।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको इसकी stitching एक ही बार में समझ में आ गई होगी। यदि दोस्तों आपके मन में कोई और सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।